नमस्कार दोस्तों, मैं Akash jain आप सभी के लिए लेकर आ गया हूं दोस्तों एक बार फिर से मध्य प्रदेश की सीरीज। दोस्तों मध्य प्रदेश जो आपको बनाएगा जीरो से हीरो, क्योंकि अभी तक आप मध्य प्रदेश पढ़ते थे रटने के उद्देश्य से, अब सिर्फ और सिर्फ पढ़ना है फाउंडेशन बनाने के लिए। तो अभी तक आपने मेरी 8 क्लासें नहीं देखी तो उन्हें जरूर देख लेना, जिसमें मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें याद करवा दी हैं। आज दोस्तों हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान। दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में कितने हैं, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान कब बना, साथ ही साथ राष्ट्रीय उद्यान सर हम भूल जाते हैं कि किस जिले के अंदर कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है। तो चलिए दोस्तों इसी दिक्कत को खत्म करने के लिए मैं Akash jain आपके लिए लेकर आ गया हूं मध्य प्रदेश। तो चलते हैं, अब अपन चालू करने वाले हैं अपना मध्य प्रदेश की क्लास। चलिए दोस्तों, तो अभी तक आपने देख लिया होगा मध्य प्रदेश की शुरुआत Akash सर के साथ में। तो चालू करते हैं। सबसे पहले मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क के बारे में कि मध्य प्रदेश में कितने राष्ट्रीय उद्यान वर्तमान में हैं। तो यहां पर अपन ले लेते हैं एक पेन, फिर बाकायदा ट्रिक से याद करेंगे, ट्रिक से भी याद करवाऊंगा मैं आपको, तो आप बिल्कुल लोड ना लें। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हमारे MP में, मध्य प्रदेश में 12 राष्ट्रीय उद्यान हैं। कितने हैं? 12 राष्ट्रीय उद्यान हैं, नेशनल पार्क हैं, उद्यान हैं। तो आपसे सबसे पहला क्वेश्चन आता है कितने हैं, तो दोस्त आप बता दोगे 12 राष्ट्रीय उद्यान हैं। अब सर हम अक्सर भूल जाते हैं कि सभी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ हैं, तो आप अपनी कॉपी निकाल लो, क्योंकि ये बेसिक कोर्स है, कोई दिक्कत नहीं है। ये समझ में आ गए तो आपका पीएससी प्री भी निकल जाएगा, बाकी ये एग्जाम तो और बात अलग ही है फिर। तो सबसे पहले आपको याद होना चाहिए, मैंने सबसे पहले संभाग याद करवाए थे आपको कि गौरी सास भौजाई नच रही, तो गौरी से क्या जाएगा आपका ग्वालियर संभाग, क्या जाएगा आपका ग्वालियर। सबसे पहले आपका याद रखना संभाग के नाम लिख लेते हैं अपन, पहला। दूसरा उज्जैन, दूसरा कौन सा संभाग आ जाएगा, उज्जैन संभाग आ जाएगा, ध्यान से सुनना। तीसरा आप बोलोगे सर ये क्या कर रहे हो, अभी पता चलेगा, रीवा, गौरी। फिर चौथा आ जाएगा आपका सागर, फिर आपका आ जाएगा दोस्त पांचवा भोपाल, गौरी सास भोजा, जा से आ जाएगा दोस्त जबलपुर, जबलपुर सास भोजाई। अब आपका सातवां आ जाएगा इंदौर, इंदौर संभाग, गौरी सास भोजाई नच नर्मदापुरम, आठवां नर्मदापुरम, गौरी, ग्वालियर, उज्जैन, रीवा, गौरी सास, सागर और शहडोल अपन भूल गए दोस्तों, एक और आ जाएगा इसमें बीच में आपका सास, सास मतलब शहडोल, तो आप नौवा यहां पर ले लो शहडोल।
शहडोल। और सबसे लास्ट में नच रही मतलब चंबल आ जाएगा। तो चंबल कहाँ ले लें? चंबल यहाँ ले लेते हैं। 10वां संभाग ले लो आप चंबल। तो सबसे पहले दोस्तों आपको होना चाहिए दसों के 10 संभाग याद। अब अपन देखने वाले हैं 12 राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित हैं। तो अगर आपको संभाग याद है तो कौन से संभाग में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है आपको वैसे ही क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले याद रखना <coughs> ग्वालियर। तो ग्वालियर संभाग के अंतर्गत एक राष्ट्रीय उद्यान आता है माधव राष्ट्रीय उद्यान। कौन सा जाएगा? माधव राष्ट्रीय उद्यान। सर ये कहां पर है? तो ग्वालियर के अंतर्गत ही आता है एक जिला जिसका नाम है शिवपुरी। तो शिवपुरी में कौन सा जाएगा दोस्त? शिवपुरी के अंदर आ जाएगा आपका माधव राष्ट्रीय उद्यान। कहां पर? शिवपुरी में। शिवपुरी, शिव की नगरी में दोस्त आपका आ जाएगा। अब आपको याद रखना है, मैं आपको बता दूं उज्जैन संभाग के अंतर्गत उज्जैन, शाजापुर, रतलाम, मंदसौर, नीमच, आगरमालव और देवास, ये जो उज्जैन के अंतर्गत जितने भी जिले आते हैं एक भी जिले के अंदर आपको राष्ट्रीय उद्यान देखने नहीं मिलेगा। तो पेपर में क्वेश्चन आएगा किस संभाग के अंतर्गत? उज्जैन संभाग के अंतर्गत एक भी राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क नहीं है। अब आते हैं रीवा। तो रीवा में हमने RSS के नाम से ट्रिक याद करी थी, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली। तो सीधी संजय गांधी, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहां पर आ जाएगा दोस्त? तो संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान आपका आ जाएगा, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहां पर आ जाएगा? आपकी सीधी में आ जाएगा। तो ये आपको याद रखना है रीवा संभाग के अंतर्गत। अब आपसे पूछा जाएगा कि भाई सागर संभाग के अंतर्गत, तो मैंने छतरपुर, पन्ना, टीकमगढ़, दमोह, सागर। सर पन्ना, पन्ना इसी में आता है दमोह के अंदर, तो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान कहां पर आ जाएगा? पन्ना राष्ट्रीय उद्यान दोस्त कहां पर आ जाएगा? पन्ना छतरपुर के अंतर्गत आ जाएगा आपका सागर संभाग में। बिल्कुल सरल तरीके से बता रहा हूं, इससे सरल फिर आप कभी भी याद नहीं रख पाओगे। ये सबसे बेस्ट ट्रिक है, आपको आसानी से समझ में आएगी दोस्तों। और भोपाल, तो भोपाल तो भैया भोपाल के अंतर्गत कौन सा जाएगा? वन विहार। वन विहार एक दो बार आप पढ़ोगे, नोट्स बनाओगे तो क्लियर हो जाएगा। वन विहार आपका भोपाल में आ जाएगा, अभी ट्रिक भी बताऊंगा मैं इसकी। तो वन विहार आपका कहाँ है? भोपाल में ही जाएगा। अब जबलपुर तो सर क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है, तो जबलपुर बड़ा है तो सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान जबलपुर में, सबसे छोटा जबलपुर में, नाम तो बताओ सर। तो सबसे बड़ा आपने सुना होगा kanhakisli rastriya udhaan, 940 वर्ग किलोमीटर में फैला है, अभी अपन देखेंगे। तो kanhakisli rastriya udhaan, kanhakisli आपका कहां पर आ जाएगा? तो जबलपुर के अंतर्गत ही आपका क्या आ जाता है दोस्त? मंडला। याद रखना मंडला, ये आ जाएगा। और आपने सुना होगा सबसे छोटा नेशनल पार्क जीवाश्म नेशनल पार्क, जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहां पर आ जाएगा आपका? ढिंडोरी में आ जाएगा, ढिंडोरी। और इसी के अंतर्गत दोस्तों जबलपुर, ध्यान से सुनना, जबलपुर संभाग के अंतर्गत अपन ने एक देख लिया, दो देख लिया, तीसरा भी आपने सुना होगा पेंच। पेंच कहाँ जाएगा? सिवनी और छिंदवाड़ा में आ जाएगा पेंच। तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान भी जबलपुर संभाग के अंतर्गत आता है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर? सिवनी और छिंदवाड़ा में आता है, सिवनी और छिंदवाड़ा, तो दोनों के अंतर्गत आ जाएगा। अब आपका लास्ट में बचा है, ध्यान सुनना, अभी तो इंदौर, तो इंदौर के अंतर्गत दोस्त कितने आ जाएंगे? दो आ जाएंगे। इंदौर में कितने आ जाएंगे? दो आ जाएंगे। सर क्या बात कर रहा हो? तो आपने सुना होगा डायनासोर पार्क धार में है। डायनासोर पार्क कहाँ जाएगा? धार में। पहले मैं आपको नाम याद करवा रहा हूँ, डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान कहां पर बन गया आपका? धार में आ जाएगा दोस्त। ये इंदौर संभाग के अंतर्गत ही है। और एक ओंकारेश्वर बन चुका है, ओंकारेश्वर खंडवा में, ओंकारेश्वर, ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान कहां पर? खंडवा में बन चुका है दोस्त। उम्मीद है आपको दिखाई दे रहा होगा स्पष्ट रूप से, खंडवा में है। इतना क्लियर हो गया। अब आपका नर्मदापुरम मतलब होशंगाबाद, होशंगाबाद में कौन सा आ जाएगा? सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ आ जाएगा? होशंगाबाद में आ जाएगा दोस्त, याद रखना। लास्ट चंबल के अंतर्गत कौन सा आ जाएगा? तो पालनपुर कूनो राष्ट्रीय उद्यान कहाँ आ जाएगा? जो नया नया बनाया है अभी, पालनपुर, पालनपुर कूनो राष्ट्रीय उद्यान श्योपुर में, जो दोस्तों श्योपुर में है। तो पालनपुर कूनो राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों हमने देखा चंबल में। अगर आप इस प्रकार दसों के दसों संभाग को याद कर लोगे तो आपका इतना क्लियर हो जाएगा। अब सुनते हैं, इसको हटा दें अपन, यहाँ पर अपन बार बार शहडोल बोल रहे हैं तो इस शहडोल में और देख लेते हैं। जो आपका शहडोल है तो यहाँ पर कौन सा आ जाएगा? उमरिया। शहडोल में क्या जाएगा? अनूपपुर आ जाएगा, उमरिया आ जाएगा और शहडोल आ जाएगा। तो आप याद रखना बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहां पर आ जाएगा? बांधवगढ़, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान कहां पर आ जाएगा आपका? उमरिया, उमरिया गोरे लापा लोप, उमरिया। तो अब अपन गिनने वाले हैं कि कितने हो चुके हैं। 12 के 12 सर आपने हमें लिखवा तो दिए, नाम गिनवा दो। चलिए तो मैं आपको गिनवा देता हूं। यहां पर पेन चेंज कर लेते हैं, नीला कर देते हैं। सबसे पहला आ जाएगा आपका माधव राष्ट्रीय उद्यान। पहला कौन सा आ जाएगा? माधव राष्ट्रीय उद्यान। दूसरा संजय गांधी आ जाएगा आपका, दिखाई दे रहा होगा। तीसरा आपका कौन सा आ जाएगा? पन्ना राष्ट्रीय उद्यान आ जाएगा दोस्तों। चौथा आपका भोपाल में आ जाएगा, वन विहार आ जाएगा दोस्तों, क्योंकि उज्जैन में एक भी नहीं है। चौथे के बाद में पांचवा हो जाएगा आपका kanhakisli rastriya udhan, छठवा हो जाएगा आपका जीवाश्म और सातवां हो जाएगा आपका पेंच। आठवां आपका कौन सा हो जाएगा दोस्त? बांधवगढ़ हो जाएगा। और नौवां आपका हो जाएगा डायनासोर पार्क और 10वां हो जाएगा ओंकारेश्वर। 11वां आपका हो जाएगा दोस्त सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान और आपका 12वां हो जाएगा पालनपुर कूनो श्योपुर वाला। तो दोस्त अगर आप इस प्रकार से याद रखोगे तो कभी नहीं भूलोगे। अब आपसे पूछा जाता है, इतना याद रखना है कि संभाग के नाम गौरी सास भौजाई नच रही। अब आपसे पूछा जाएगा कि भैया इनके बारे में बताओ, तो मैं बताने वाला हूं। ये बेसिक चल रहा है, अगर आपने इतना याद रख लिया तो आप कहीं भी कोई भी कोचिंग में या कहीं भी चले जाना, यूएमपी याद हो जाएगी आपको। लेकिन बेसिक ही नहीं पता होता हमें, हम रट्टा मारने की सोचते हैं कहाँ पर कार्बन फ्लक्स टावर है, कहाँ पर पार्क इंटरप्रिटेशन योजना चलाई जा रही है, कहाँ रूडयार्ड किपलिंग ने जंगल बुक लिखी है, कौन सा क्या है, तो आपको सब आएगा। लेकिन पहले इतना तो आए। स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, 1 2 3। अब चलते हैं दोस्तों, अब हम देखने वाले हैं कि टाइगर प्रोजेक्ट किन में चल रहा है और कितने सन में चलाया गया है। तो इसको मैं हटा देता हूं यहां से। अब हम देखने वाले हैं 12 राष्ट्रीय उद्यान के बारे में, अब अपन ने देख लिया। अब हम 12 में से देखने वाले हैं दोस्त कि बाघ परियोजना में कौन कौन से शामिल हैं, टाइगर रिजर्व के अंतर्गत कौन कौन से शामिल हैं। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि जो टाइगर प्रोजेक्ट है ना, बाघ परियोजना टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत, सबसे पहले ये टाइगर प्रोजेक्ट क्या होता है दोस्तों? बाघों को संरक्षित करने के लिए, राष्ट्रीय पशु को बचाने के लिए क्या किया गया था, सबसे पहले पूरे के पूरे विश्व में मुहिम चली थी। तो पूरे के पूरे विश्व के अंतर्गत, विश्व में कौन है जो टाइगर प्रोजेक्ट का जनक है? और क्वेश्चन आता है कि भारत में कौन है, तो याद रखना अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व में कौन है आपका, विश्व में सबसे पहले कौन आ जाएगा, तो गैनी मैनफार्ड का नाम आता है। गैनी मैनफार्ड का नाम आ जाएगा दोस्तों, गैनी मैनफार्ड। याद रखना, ये आपको नाम याद रखना है, कहीं कहीं फोर्ड भी लिखा रहता है, गैनी मैनफोर्ड या गैनी मैनफार्ड सबसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने बाघों को संरक्षित करने की परियोजना बनाई। फिर भारत में कौन है सर? तो भारत में कैलाश सांखला जी, कैलाश सांखेला जी आ जाएंगे आपके सांखेला। याद रखना भारत में बाघों के लिए किसने, कैलाश सांखला जी ने प्रोजेक्ट चलाया। अब सबसे पहले भारत के अंतर्गत सबसे पहले कौन सा आ गया था, 1973 में जिम कार्बेट, उत्तराखंड का जिम कार्बेट नामक, जिसे हेली के नाम से जाना जाता है, यूके उत्तराखंड में सबसे पहले बाघ परियोजना चालू की। लेकिन सर इतनी जानकारी तो हमारा बेसिक मजबूत बनाएगी, लेकिन आप ये बताइए मध्य प्रदेश का पूछता है हमसे, तो चलो मध्य प्रदेश पे आ जाते हैं और मध्य प्रदेश के लाइन से याद कर लेंगे, आप ट्रिक याद रखना। तो चलिए दोस्तों <clears throat> स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लो। अब अपन इसकी ट्रिक देखते हैं कि बाघ परियोजना में कौन कौन से शामिल हैं। तो इसको हटा रहा हूं मैं, 1 2 3। चलिए अब देखो ये कौन है? कृष्ण जी हैं, कृष्ण जी हैं, कन्हैया जी है, कान्हा जी हैं। तो कान्हा जी अपने हाथ में क्या पकड़े हुए हैं? पेचकस। ध्यान से देखना, पेंच पकड़े हुए हैं, कसने वाला। तो जो कान्हा जी है वो पेंच पकड़े हुए हैं। और ये देखो यहां पर क्या है, <coughs> एक गाड़ी सुधार रहा है मैकेनिक, और मैकेनिक क्या कर रहा है, इसको जरूरत है इस पेंच की, तो ये दे नहीं रहे, नटखट है, मना कर रहे हैं बार बार, मैं तो उसकी बांसुरी बनाऊंगा। लेकिन इसने बोला भैया कान्हा पेंच वापस कर दो, कान्हा पेंच वापस कर दो, नहीं तो क्या होगा, नहीं तो संजय मारेगा। ढिचकियाओ ढिचकियाओ, कान्हा पेंच वापस कर दो, संजय मारेगा। अब इस ट्रिक को ध्यान से सुनना तो आपको याद हो जाएंगे सारे के सारे टाइगर रिजर्व जिसमें भी शामिल हैं आपके बाघ परियोजना के अंतर्गत। तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि बाघ परियोजना के अंतर्गत कितने शामिल हैं, तो 6 राष्ट्रीय उद्यान शामिल हैं। नेशनल पार्क कितने हैं? 6 राष्ट्रीय उद्यान शामिल हैं। और एक क्या आ जाएगा आपका? अभ्यारण्य आ जाएगा, एक अभ्यारण्य आ जाएगा। तो अब अपन देखने वाले हैं, याद करते हैं। तो ट्रिक क्या हो जाएगी आपकी, ट्रिक ध्यान से सुनना, ट्रिक याद कर लेना आप। तो ये है आपकी ट्रिक, काना पेंच वापस कर दो संजय मारेगा। इसको यहां रख देते हैं, इसको उठा के यहां रख देते हैं। अब कितने शामिल हैं आपको पता है, 6 राष्ट्रीय उद्यान आ जाएंगे आपके, और एक आ जाएगा अभ्यारण्य, एक अभ्यारण्य आ जाएगा। याद रखना ट्रिक क्या है, काना पेंच वापस कर दो संजय मारेगा। तो सबसे पहले 6 गिनते हैं, तो सबसे पहले का से क्या जाएगा, kanhakisli rastriya udhan, kanhakisli rastriya udhan याद रखना दोस्त, सबसे पहले टाइगर प्रोजेक्ट चलाया गया था। अभी देखते हैं कब चलाया गया। तो कान्हा किसली, कान्हा और पेंच से कौन आ जाएगा, पेंच आ जाएगा, याद रखना पेंच राष्ट्रीय उद्यान। वहां से क्या आ जाएगा दोस्त, बांधवगढ़, बांधवगढ़ जो उमरिया में बांधवगढ़, याद रखना। और पासे क्या आ जाएगा आपका, पन्ना, पासे क्या आ जाएगा, पन्ना। और सा से क्या आ जाएगा, सतपुड़ा, सा से क्या जाएगा दोस्त, सतपुड़ा आ जाएगा। और लास्ट में संजय से संजय गांधी, संजय गांधी आ जाएगा। तो याद रखना काना पेंच वापस कर दो संजय मारेगा। तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, पेंच राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ आ जाएगा, पन्ना आ जाएगा, सतपुड़ा और संजय गांधी। अब सर पेपर में पूछ लेगा आखिर इन्हें कब टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट में शामिल किया गया है, तो टाइगर रिजर्व के अंतर्गत इन्हें कब शामिल किया गया है। तो जो आपका कान्हा किसली है दोस्त, जो आपका kanhakisli है उसे 1974 आपको याद रखना है, क्योंकि 1955 में इसे अभ्यारण्य बनाया गया था। उसके बाद में आप सभी को पता है कि भैया इसमें क्या कर दिया गया था, 1974 में इसमें क्या कर दिया गया था, बाघ प्रोजेक्ट में इसे शामिल कर दिया गया था। अब सुनना, जो आपका पेंच है ना, पेंच 1992 याद रखना है आपको। और उसके जस्ट एक साल बाद 1983-93 में 1993 में हमने बांधवगढ़ बना दिया। उसके एक साल बाद 1994 में पेपर में याद ना आए तो आपको बस याद रखना है कान्हा पेंच वापस। अब सात सतपुड़ा, तो आगे इनको जोड़ दो, 2 और 1 3, 3 और आप 3 और 2 और 3 5, 5 और 4 9, तो याद रखना यहां पे क्या आ जाएगा 1999। याद रखना लाइन से ही चल रहा है, 74 याद रखना है सबसे पहले, उसके बाद 92, 93, 94 और लास्ट लास्ट डिजिट जोड़ दो तो 99 बन गया। और सबसे लास्ट में संजय गांधी 2008 में शामिल कर दिया। तो याद रखना दोस्त, ये हो गए आपके 6, 1 2 3 4 5 6, और एक आपका एकमात्र अभ्यारण्य है कौन सा, राता पानी रायसेन। मारेगा, मारेगा से क्या बन जाएगा, राता पानी कहां पर आ जाएगा, रायसेन में आ जाएगा। और ये सबसे बड़ा क्या आ जाएगा, अभ्यारण्य है, जो कि टाइगर रिजर्व में शामिल किया गया था 2011 के समथिंग। तो इतना आपको याद हो गया होगा दोस्त, बाघ परियोजना में किस किस को शामिल किया गया है। अब हम चलते हैं, देखते हैं एक एक टाइगर रिजर्व के बारे में कि कौन सा कहां पर है। तो सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए दोस्तों, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब अपन देखने वाले हैं, अभी तक हमने देख लिया दोस्त, अगर इस ट्रिक से आपने पूरा याद कर लिया तो आपको सब बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अब अपन एक एक को पढ़ने वाले हैं दोस्त, आगे अब अपन एक एक को पढ़ने वाले हैं। मैं इसको हटा रहा हूं। चलिए दोस्त, अब हम देखने वाले हैं कि सबसे पहला कौन सा, kanhakisli rastriya udhaan. ये आप सभी को पता है कि भाई kanhakisli rastriya udhaan मध्य प्रदेश का sabse bada rastriya udhaan है। 940 वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है। सबसे पहले ये 1933 में अभ्यारण्य बनाया गया था, मतलब सबसे पहले अभ्यारण्य बनाया गया था जिस पर कोई भी देखरेख नहीं हो रही थी ज़्यादा। उसके बाद 1955 में से पहला राष्ट्रीय उद्यान के रूप में दर्जा दिया गया और मैंने आपको बताया 1974 में इसे टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल करा। कान्हा पेंच वापस कर दो, संजय मारेगा। आपको वैसे ही 6 याद हो जाएंगे यार, 12 तो हैं तो आप 6 वैसे ही याद कर लोगे। अब देखते हैं इसकी विशेषताओं के बारे में कि मध्य प्रदेश का पहला एवं सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है दोस्त। पूरी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी, GS genius academy के। नेक्स्ट दोस्तों, सबसे अधिक बाघ इसी राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं।
कुछ दिनों तक पेंच में पाए गए थे, लेकिन दोबारा किसमें आ गए? kanhakisli rastriya udhaan में आपके सबसे ज्यादा बाघ इसी में पाए जाते हैं। नेक्स्ट <coughs> ये देख रहे हो बाघ का फोटो आप, ढुकचुक ढुकचुक दौड़ रहा है, तो याद रखना इसके आसपास तामिया की पहाड़ी है। पेपर में क्वेश्चन आता है कि किस राष्ट्रीय उद्यान के चारों ओर तामिया की पहाड़ियां हैं, तो इसी कान्हा किसली के चारों ओर, ये बेसिक है आपका, बेसिक इतना आना ही आना चाहिए आपको। तामिया की पहाड़ियों के चारों ओर, तामिया की पहाड़ियां इसके चारों ओर स्थित हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्या है, इसमें यूएसए की मदद से, यूएसए अमेरिका की मदद से पार्क इंटरप्रिवेंशन योजना चलाई जा रही है। याद रखना दोस्तों, पार्क इंटरप्रिवेंशन योजना, इसको यहां रख देते हैं अपन। तो आपसे पूछा जाएगा कि पार्क इंटरप्रिवेंशन योजना किसकी मदद से चलाई जा रही है, तो यूएसए की मदद से। किसमें चलाई जा रही है? kanhakisli rastriya udhaan में। यहीं पर एक सनसेट पॉइंट है जहां पर सूर्य उदय और अस्त होते समय बहुत मधुरम दृश्य रहता है। तो ये भी पेपर में आता है कि सनसेट पॉइंट किस नेशनल पार्क में, तो kanhakisli national park में। और दोस्तों आपको और बता देते हैं इसके बारे में कि kanhakisli national park में ही ब्रेडरी प्रजाति के 12 सिंगा पाए जाते हैं। हमारे सबसे ज्यादा वनों में क्या पाया जाता है? चीतल पाया जाता है। लेकिन अगर आपसे <coughs> पूछे ब्रेडरी प्रजाति के 12 सिंगा कहां पाए जाते हैं? kanhakisli national park में पाए जाते हैं। ये देखो इस प्रकार से आपने देखा होगा, इसने खुद का शुभंकर भी जारी किया था, भूर सिंहदा बारह सिंगा, रोहन चक्रवर्ती के द्वारा बनाया गया था। <coughs> अब सुनना, इसमें हालो एवं बंजर घाटी भी स्थित है। हालो एवं बंजर घाटी किस नेशनल पार्क में स्थित है? तो kanhakisli national park में ही हालो और बंजर घाटी। ये नोट्स बना लेना आप, ये बेसिक तैयार किया जा रहा है आपका, तो याद रखना ये हालो बंजर घाटी, साथ ही साथ इसमें हवाई पट्टी भी स्थित है। तो आपसे पूछा जाएगा किस नेशनल पार्क में हवाई पट्टी है, तो kanhakisli national park में दोस्तों हवाई पट्टी स्थित है। और अपना शुभंकर जारी किया है इसने भूर सिंहदा बारह सिंगा, भूर सिंहदा बारह सिंगा, ये आप देख रहे हो, इसने अपना खुद का शुभंकर एक लोगो लॉन्च कर दिया है जिसे रोहन चक्रवर्ती ने बनाया था। किसने? रोहन चक्रवर्ती ने बनाया था, रोहन चक्रवर्ती ने बनाया था। ध्यान से सुनना दोस्तों, अगर पेपर में पूछा जाए तो भूर सिंह दा बारह सिंगा अपना लोगो लॉन्च करने वाला, शुभंकर लॉन्च करने वाला kanhakisli rastriya udhaan पहला था। इसी में ध्यान से सुनना, कार्बन फ्लक्स टावर की स्थापना भी सबसे पहले की गई थी, दूसरा बैतूल में स्थापित किया गया है। तो इतनी जानकारी तो आपको याद रखना है कि तामिया की पहाड़ी कहाँ है, हालो बंजर घाटी कहाँ है, हवाई पट्टी कहाँ पर है, सबसे ज्यादा बाघ इसी में पाए जाते हैं। कुछ जनगणना में पेंच भी आया था लेकिन दोबारा से यही आ गया है। चलते हैं तो kanhakisli सबसे बड़ा है, 940 वर्ग मीटर में फैला, किलोमीटर में फैला हुआ है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट आपका आता है पेंच राष्ट्रीय उद्यान।
तो आपसे पूछेगा कि सबसे पहले तो कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है, तो आपको पता होना चाहिए पहले तो कि टाइगर रिजर्व में शामिल है, कान्हा पेंच वापस कर दो संजय मारेगा। अब आप कमेंट करके बताना कि पेंच है कहां पर, मैंने आपको पूरे संभाग याद करवाए थे। तो चलिए दोस्तों ये आ चुका है सबसे पहले कि पेंच नदी के नाम पर इसका नाम रखा गया था। सिवनी के आसपास, छिंदवाड़ा के आसपास जो नदी बहती है पेंच, तो उस पेंच नदी के नाम पर ही इसका नाम पेंच राष्ट्रीय उद्यान रखा गया था। यहीं पर मोगली की कहानियां प्रचलित हैं, आपने सुना होगा। इसे मोगली लैंड के रूप में विकसित किया गया है क्योंकि यहाँ पर मोगली की कहानियां चलती हैं, जो कि रूडयार्ड किपलिंग के द्वारा जंगल बुक लिखी गई थी, वो भी इसी नेशनल पार्क में बैठकर लिखी गई थी। साथ ही साथ विश्व बैंक की मदद से इसमें अभ्यारण्य संरक्षण योजना चलाई जा रही है। पार्क इंटरप्रिवेंशन योजना यूएसए की मदद से कान्हा किसली में, लेकिन पेंच में विश्व बैंक की मदद से पार्क अभ्यारण्य संरक्षण, मतलब संरक्षण देने के लिए विश्व बैंक के द्वारा योजना चलाई जा रही है। और याद रखना इसका नया नाम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त, इसका नया नाम याद रखना है, इंदिरा प्रियदर्शनी पेंच के नाम से इसे जाना जाता है। क्वेश्चन आता है किस राष्ट्रीय उद्यान को इंदिरा प्रियदर्शनी के नाम से जाना जाता है, तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान को जाना जाता है। इतना याद रखना है आपको। और साथ ही साथ इसी सबसे अधिक बाघ इसी में पाए जाते हैं 2019 के अनुसार, लेकिन आपको कान्हा किसली याद रखना है, कान्हा किसली में ही सबसे ज्यादा बाघ पाए जाने लगे हैं। और सबसे लास्ट में बात याद रखना कि जो the jungle book आई थी रूडयार्ड किपलिंग की, वो रूडयार्ड किपलिंग ने यहीं पर पेंच राष्ट्रीय उद्यान में ही मोगली लैंड के ऊपर ही वो बुक लिखी है। तो पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि the jungle book किसकी किताब है, रूडयार्ड किपलिंग की है, कहां पर लिखी गई है, तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत लिखी गई है। कब बनाया, 1975 में इसे राष्ट्रीय उद्यान बना दिया गया था। अभ्यारण्य में कब शामिल किया गया, तो कान्हा पेंच मतलब 1992, याद रखना। नेक्स्ट पर आ जाते हैं दोस्तों, ये आ गया बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान आपका। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान को राष्ट्रीय उद्यान 1968 में बनाया गया था। और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहां पर आ जाएगा, तो आप सभी को पता है दोस्त, सफेद शेरों की नगरी, जहां पर जिसमें हर एक 8 किलोमीटर में आपको क्या मिल जाता है, एक सफेद शेर मिल जाता है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत। तो आप सभी को पता है कि शहडोल संभाग के अंतर्गत आता है ये। शहडोल में कौन कौन से आते हैं, अनूपपुर, उमरिया। तो उमरिया में क्या जाएगा, बांधवगढ़, उमरिया में बांधवगढ़। तो बांधवगढ़ संभाग में किसमें आएगा, शहडोल संभाग में, और उमरिया के अंतर्गत आता है। और हर 8 किलोमीटर पर एक सफेद बाघ आपको इसमें मिल जाता है दोस्तों। तो याद रखना बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के बारे में, मध्य प्रदेश में बाघों का सर्वाधिक घनत्व, इसमें डेंसिटी पूछी जाए तो आप बांधवगढ़ लगा देना, और बाघ पूछा जाए तो कान्हा किसली लगा देना। ये गड़बड़ मत करना, सबसे फेवरेट है, सबसे ज्यादा प्रश्न यहीं से निकल कर आते हैं। 32 पहाड़ियों से घिरा हुआ राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है दोस्तों, आप आराम से बता दोगे कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान 32 पहाड़ियों से घिरा हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट, इसमें सफेद शेर पाए जाते हैं, ये तो आपको पता है, हर 8 किलोमीटर पर एक सफेद शेर देखने मिल जाता है आपको बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, जो कि उमरिया में स्थित है। और दोस्तों इसमें जंगली भैंसा गौर को बसाया गया है। क्वेश्चन आता है जंगली भैंसा गौर को किस में बसाया गया है, तो बांधवगढ़ अभ्यारण्य में बसाया गया है। और साथ में इसमें जंगल गलियारा, ये स्टार बना लेना इसको कि जंगल गलियारा परियोजना के अंतर्गत इस बांधवगढ़ को किससे जोड़ा गया है, तो बांधवगढ़ को दोस्त kanhakisli rastriya udhaan मंडला से जोड़ा गया है, पास पास में ही है। तो जंगल गलियारा योजना के द्वारा kanhakisli rastriya udhaan से बांधवगढ़ को जोड़ा गया है। इतना याद रखना है इसके बारे में। नेक्स्ट पर आते हैं दोस्तों, नेक्स्ट आ जाएगा आपका पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। पन्ना, पन्ना कहां पर आ जाएगा? पन्ना में आ जाएगा आपका छतरपुर पन्ना के पास में आ जाएगा ये। तो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान 1981 में बनाया गया है दोस्तों। और आपको पता है कान्हा पेंच वापस कर दो संजय मारेगा, तो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान टाइगर रिजर्व में भी शामिल है। तो कान्हा पेंच बा पा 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 में पन्ना आ जाएगा, आप सभी को पता है। तो याद रखना पन्ना राष्ट्रीय उद्यान के बारे में 1981 में इसे राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया था। इसे रेप्टाइल पार्क के नाम से जाना जाता है। स्टार बना के नोट कर लेना कि रेप्टाइल पार्क के नाम से किसे जाना जाता है? पन्ना, मतलब शरीर रेप्टाइल वाले सरीसृप जीव पाए जाते हैं इसमें, रेप्टाइल मगरमच्छ वगैरह आपने देखे होंगे, इसीलिए इसे रेप्टाइल पार्क के नाम से दोस्तों जाना जाता है। 25 अगस्त 2011 को बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में इसे नामित किया गया है। तो बायोस्फीयर रिजर्व आपने पहले देखा होगा, पहला कौन सा था? पचमढ़ी, दूसरा कौन सा था? अमरकंटक, तीसरा आपका पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को भी बायोस्फीयर रिजर्व के अंतर्गत शामिल कर लिया गया है, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र के अंतर्गत शामिल कर लिया गया है। पहला पचमढ़ी, दूसरा कौन सा था अपना अमरकंटक, और तीसरा पन्ना आ चुका है आपका। नेक्स्ट दोस्तों 2007 में भारत, 2007 पुरानी बात है, भारत के पर्यटन मंत्रालय के द्वारा इसे सर्वश्रेष्ठ रख रखाव वाले राष्ट्रीय उद्यान के रूप में उत्कृष्टता का पुरस्कार मिला था। ये ओल्ड जानकारी हो गई है, पूछी जा सकती, इसलिए मैंने आपको बता दिया। तो आपको रेप्टाइल पार्क याद रखना है, बायोस्फीयर रिजर्व याद रखना है, और 1981 में राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया है। और केन नदी इस राष्ट्रीय उद्यान का मुख्य आकर्षण है। क्वेश्चन आता है कि किस राष्ट्रीय उद्यान के मध्य से केन नदी गुजरती है, तो केन पन्ना राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत निकलती है, क्योंकि ये छतरपुर और पन्ना वाले एरिया में बहती है केन नदी। तो याद रखना, जब नदियां पढ़ाऊंगा तब मैं पूछूंगा ये क्वेश्चन आपसे। तो पन्ना में आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट आता है आपका सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। सतपुड़ा के घने जंगल आपने सुना होगा, होशंगाबाद में दोस्तों स्थित है, 1981 में भी ये बनाया गया है। तो याद रखना ये कृष्ण मृगों की अधिकता है इसमें। इसकी स्थापना 81 में की गई थी दोस्तों। इसे 1999 में बाघ परियोजना में शामिल किया गया था। और यहां पर कृष्ण मृगों की अधिकता है, मतलब काले हिरण। यहां पर आपको सलमान खान देखने को मिल जाएगा दोस्तों, काला हिरण देखने मिल जाएगा। और काला हिरण को मारने पर आपको सजा पता है कितनी भयंकर मिलती है, जो सलमान खान को मिली है, तो याद रखना आप। तो काला हिरण यहाँ का मुख्य आकर्षण का केंद्र है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट राष्ट्रीय उद्यान पर, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान। इसे पुराना नाम डुबरी राष्ट्रीय उद्यान या घासीदास के नाम से भी जाना जाता है छत्तीसगढ़ में।
याद रखना इसका पुराना नाम डुबरी राष्ट्रीय उद्यान है और कहां पर स्थित है? सीधी, मध्य प्रदेश। संजय गांधी टाइगर रिजर्व, ऐसे गेट से आप एंट्री करते हो और सीधी के अंतर्गत आता है दोस्तों ये। इसको भी हमने टाइगर रिजर्व में शामिल कर लिया है 2008 में, बाघ परियोजना में ये शामिल है। यहां से प्रश्न अच्छे खासे आते हैं दोस्तों। अगर आप धैर्य धारण करके फाउंडेशन आपका मजबूत कर लेते हो तो MP आपको सरल लगने लगेगी। रट्टा कब तक मारोगे, चीजें बस एक दो बार समझो, आपको चीजें याद हो जाएंगी। सबसे पहले तो कहाँ है ये जानना जरूरी है। माधव राष्ट्रीय उद्यान 1958 में बनाया गया है। ये कहां पर स्थित है? तो दोस्त शिवपुरी में, जिला शिवपुरी के अंतर्गत स्थित है। यहीं पर जॉर्ज कैसल का किला है। जॉर्ज कैसल, जॉर्ज पंचम यहां पर आने वाले थे, उनका कैसल किला बना दिया गया है। ध्यान से सुनना, शिकार करने आने वाले थे, वो स्टोरी छोड़ो, आप बस याद रखना कि माधव राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत एक किला है, कैसल पहाड़ी है जॉर्ज कैसल, तो उस पर याद रखना जॉर्ज कैसल राष्ट्रीय उद्यान किला इसी उद्यान में स्थित है। साथ ही साथ ध्यान से सुनना, सांख्य झील भी इसी राष्ट्रीय उद्यान में एक झील निर्मित है वहां पर। ऐसी देखो ये सांख्य झील आप आओगे शिवपुरी में तो मैं दिखाऊंगा आपको, और इस प्रकार का जॉर्ज कैसल का किला बना हुआ है, याद रखना। तीसरा NH3 इसके बीचों बीच से गुजरता है, नेशनल हाईवे NH3 जो कि आगरा मुंबई वाला हाईवे है आपका, वो भी यहीं से गुजरता है। इसे टाइगर रिजर्व में शामिल नहीं किया गया। ये प्रश्न तीन बनते हैं यहां से कि जॉर्ज कैसल का किला, सांख्य झील और NH3 वाला। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, आपके भोपाल की आन बान शान सर्प उद्यान है। ओ my God, ये क्या देख रहे हो आप, ये सांप इसमें से एकदम से निकल जाएगा बाहर। सर्प उद्यान आपका कहाँ है? तो यह 1979 में ये राष्ट्रीय उद्यान बनाया दोस्तों। नगरीय क्षेत्र के बीचों बीच प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान है आपका वन विहार, क्योंकि इसमें एकमात्र, ध्यान सुनना, एकमात्र उद्यान है जो बीचों बीच स्थित है। इसे आधुनिक चिड़ियाघर के नाम से जाना जाता है। पेपर में क्वेश्चन आता है आधुनिक चिड़ियाघर के नाम से किस राष्ट्रीय उद्यान को जाना जाता है। साथ ही साथ इसमें मानव संग्रहालय स्थित है जहां लोग घूमने जाते हैं, बहुत सारे मानवों के झोपड़ी वगैरह बनी रखी है, प्राचीन सभ्यता। प्रदेश का एकमात्र सर्प उद्यान, देख रहे हो आप कितना खतरनाक फन फैला रहा है। यहाँ सांप है, आप जाना तो शुरुआत में ही सांप देखेंगे, तो सर्प उद्यान भी यहाँ पर स्थित है दोस्तों वन विहार भोपाल में, और इसको किसी भी प्रकार के टाइगर रिजर्व में शामिल नहीं किया गया है। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, अब आगे चलते हैं। ये आप देखोगे यहाँ पर इस प्रकार की झोपड़ी वगैरह बनी है, मतलब ये क्या है, मानव संग्रहालय स्थित है इसमें। अब नेक्स्ट पर आते हैं दोस्तों, आपको जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान, ये शक्कर वाला सा है। 1983 में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना की गई थी और कहां पर? डिंडौरी में। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा है <coughs> 0.27, याद रखना सबसे छोटा है। इसका कितना एरिया में फैला हुआ है? 0.27 वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है। तो याद रखना प्रदेश का सबसे छोटा आ जाएगा। राष्ट्रीय जीवाश्म, इसको घुघुवा भी बोलते हैं, घुघुवा मध्य प्रदेश का, याद रखना। ये इसमें क्या है, डायनासोर के अंडे रखे हुए हैं, इसीलिए इसको जीवाश्म पार्क के नाम से जाना जाता है। सबसे छोटा है मध्य प्रदेश का, याद रखना। और इसका देखो, इसका क्षेत्रफल 0.27% है जो कि सबसे कम है। नेक्स्ट याद रखो दोस्तों, ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान से <coughs> ओंकारेश्वर को कहां पर, ये खंडवा में, इंदौर संभाग के अंतर्गत आता है। इसे 2004 में मान्यता प्राप्त कर दी गई है। कहीं कहीं लिखा रहता है कि भैया मान्यता बाद में देंगे। इसे 2004 में बनाया गया है, खंडवा में स्थित है। और डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान 2010 में बनाया गया था, धार में स्थित है दोस्तों। कहां पर है ये? धार में स्थित है। ये भी इंदौर संभाग के अंतर्गत आता है दोस्तों। इसे वर्ष 2010 में बनाया गया है। और सबसे लास्ट 12वां राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों आपके सामने आ चुका है, पालनपुर कूनो राष्ट्रीय उद्यान 2018, 14 दिसंबर 2018 को बनाया गया है। ये पेपर में पूछा जाता है। मध्य प्रदेश शासन द्वारा 14 दिसंबर 2018 को जारी राजपत्र के अनुसार कूनो पालनपुर अभ्यारण्य को राष्ट्रीय उद्यान घोषित कर दिया गया है। यहां देखना, गिर से गिर लॉइन को बसाया जा रहा है। ये देखो, गुजरात के गिर अभ्यारण्य से एशियन शेर को यहां पर लाकर दोस्तों क्या किया जा रहा है, बसाया जा रहा है। ये है कूनो वन्य प्राणी अभ्यारण्य। तो इतना आपको दोस्तों इसमें याद रखना है। और इस अभ्यारण्य में दुर्लभ प्रजाति का सफेद सांवर अल्बिनो दिखाई दिया। एक प्रकार का हिरण होता है अल्बिनो, जो मिलता नहीं है, वो यहां पर दोस्तों आपको देखने मिल गया है। तो अगर आपने याद कर लिया कि राष्ट्रीय उद्यान कौन कौन से संभाग के कौन कौन से जिलों में है, तो आपकी आधी दिक्कत खत्म। दूसरा, टाइगर प्रोजेक्ट किसमें शामिल है, और थोड़ी थोड़ी सी जानकारी जो आपका बेसिक के लिए बहुत जरूरी है वो मैंने प्रोवाइड कर दिया आपको। बाकी करंट में अपडेट कर देंगे, लेकिन इतना राष्ट्रीय उद्यान के बारे में आपको जानना बहुत जरूरी है दोस्तों। तो उम्मीद है आप सभी लोग इतना पढ़कर रखोगे दोस्तों। और एक मोटिवेशन लाइन आपके लिए कि सलाह के 100 शब्दों से ज्यादा अनुभव की एक ठोकर इंसान को मजबूत बनाती है। अगर आप कुछ करके कुछ हासिल कर लेते हो वो जिंदगी भर याद रहता है। सलाह तो दुनिया देती रहती है। नेक्स्ट टॉपिक में आपके लिए मैं लेकर आने वाला हूं दोस्तों मध्य प्रदेश के अभ्यारण्य, कि मध्य प्रदेश में कौन सा अभ्यारण्य किसके लिए फेमस है, घड़ियाल के लिए कौन सा, पक्षियों के लिए कौन सा, खरमोर पक्षी कहां पर पाया जाता है। तो ये सारी बातें अपन करेंगे, उसके बाद और आगे बढ़ते जाएंगे। तो आप नोट्स बनाते चलना और अच्छे से पढ़ना दोस्त। ये चैनल सिर्फ आपका है और आपके लिए चलाया जा रहा है, तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इस पर 5000 व्यू आते ही अपन नेक्स्ट इसके एपिसोड लेकर आ जाएंगे। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।